स्वामी विवेकानंद एक बार अपने प्रवचन में ईश्वर के नाम की महत्ता बता रहे थे। उनके इर्द गिर्द अनेक भक्तजन विराजमान थे। सभी ध्यान से प्रेम पूर्वक उनकी बातों को सुन रहे थे। तभी एक व्यक्ति बोला, स्वामी जी, आप बार बार कह रहे हैं कि ईश्वर सर्वशक्तिमान है। हमें लोगों से अच्छे और कर्णप्रिय शब्द बोलने चाहिए। ऐसे शब्द साक्षात ईश्वर तक पहुंचते हैं और व्यक्ति के अंतर्मन को सुख व शांति प्रदान करते हैं। भला आप जरा यह तो बताएं कि शब्दों में क्या रखा है? यदि हम अच्छे शब्द नहीं बोलेंगे तो क्या ईश्वर नाराज हो जाएंगे? उस व्यक्ति की बात सुनकर स्वामी जी बोले, ईश्वर तो दूर की बात है, अपशब्दों के प्रयोग से तो व्यक्ति भी नाराज हो जाता है। वह व्यक्ति बोला, मैं इस बात को नहीं मानता, भला शब्दों का जीवन में क्या महत्व है? इस पर स्वामी जी उस व्यक्ति से बोले, तुम अत्यंत मूर्ख, जाहिल, गंवार और बेवकूफ़ व्यक्ति हो। तुमसे बड़ा मूढ़ व्यक्ति शायद ही इस पृथ्वी पर कोई हो। तुम्हें तो किसी बात की समझ ही नहीं है, तुम्हारा जीवन व्यर्थ है। स्वामी जी के मुंह से ऐसे शब्द सुनकर वह व्यक्ति उन्हें हैरानी से देखते हुए बोला, आप स्वयं को स्वामी कहते हैं और ऐसे शब्दों का प्रयोग करते हैं। आखिर आपने मुझ में ऐसी क्या कमी देखी जो मेरे लिए ऐसे शब्दों का प्रयोग कर रहे हैं? स्वामी जी बोले, मैंने तो सिर्फ तुम्हारे प्रश्न का जवाब दिया है। तुम कह रहे थे ना कि शब्दों में भला क्या रखा है, फिर मेरे द्वारा प्रयोग किए गए शब्दों से तुम्हें इतना आघात क्यों पहुंचा? स्वामी जी का जवाब सुनकर वह व्यक्ति दंग रह गया और उसने क्षमा मांगी। वह बोला, स्वामी जी आप सही कहते हैं, शब्दों का बहुत महत्व है। उस व्यक्ति की बात सुनकर स्वामी जी बोले, इसलिए बिना सोचे समझे कुछ नहीं बोलना चाहिए। कई बार बिना सोचे समझे बोले गए शब्द व्यक्ति की दशा और दिशा बदल देते हैं। इसके विपरीत सोच समझकर बोले गए शब्दों के माध्यम से व्यक्ति संतुलित रहता है और प्रसन्नतापूर्वक अपना जीवन यापन करता है। वह व्यक्ति बोला, स्वामी जी आगे से मैं इस बात का हमेशा ध्यान रखूंगा। धन्यवाद।